रिवा में शिव बारात आयोजन इवं कल्यान समीती द्वारा पिछले 40 वर्षों से शहर में शिव बारात निकाली जा रही है समय बीतने के साथ साथ श्यवारात भविता के साथ निकाली जाने लगी जहांकी उन्रत बेंड बाजा सहित हजारों लोगों की भीड बारात का हिस्सा बनती है पिश्य वर्स महाशिवरात्री पर्व के असर पर इंक्यावन सु किलो खिचरी का भोग लगा था जो की विश्व रेकॉर्ड बना और इस बार नगाड़ा बनाया गया है जो एशिया बुक आफ रेकॉर्ड में आज दर्च हुआ इस नगाड़े को अयोध्या राम मंदर को समर्पित किया जाएगा बारा मार्च की सुब 108 वाहनों के काफिले के साथ अयोध्या पहुँच नगाड़ा समर्पित किया जाएगा नगाड़ा का बजन 11 कुंडल है जिसकी उचाई 11 बाई 11 और उचाई 6 फिट है एशिया बुक क्वंत्री राजिंद्र शुक्ले ने तारीफ करते हुए कहा कि अयोध्या में रीवा की ही चर्चा है नगाड़ा के रूप में अब रीवा का भी योगदान राम मंदिर में होगा एशिया बुक आप रिकॉर्ड के और से डॉक्टर एके जैन यहां रीवा इस समीति द्वारा बनाये गए देश के सबसे बड़े नगाड़े के रिकॉर्ड के लिए मैं आया और यहां पर मैंने पाया कि यह नगाड़ा जो है ग्यारा सो किलो वजनी और जिसका डायमीटर 32 वीट का है और इसकी हाइट जो है वो छे बीट के करीब है और इस तरह का नगाड़ा पहली बार रिवा में बनाया गया जिसका मैंने प्रमानित किया इसको पुर्ष्टी की और मैं एशिया बुक आप रिकॉर्ड की और से देवोंचे महादेव की हम हम अमत दंजय के नगरी में उत्सा और अंदिका श व्लाच का वह जा के में है कि और चाहिए सब म्यैश्पल .... सब्सक्राइब के साथ धार्मिक सांस्क्रित आयजनों में भी अपनी बहुत ही महत्पुर्ण भूंका निभारा है उसी कड़ी में शूरा शूब आरात के द्वारा जो महाशूरात्री में आयजन होता है वह बहुत यदूत होने लगा है देरे-देरे करके कारवा चलता रहा ह लोग जुड़ते गए और इस प्रकार से भव आयजन होते हुए हम लोग देख रहे हैं आज भगवान शूब की अराधना होगी और भगवान शूब का आशिरवाद हमारे नसर रीवा बिंद को बलके पूरे प्रदेश और देश को मिले इसी कामना के साथ शूब आरात का यहां पर एक भव आयजन पिसे कई वर्चों से किया जा रहा है इसके साथ ही आज एक विशिस्ट पहल यह है कि आयुद्या में भगवान राम लला के मंदिर के भव निर्मान के बाद उनकी प्रतिस्वापना के बाद शूब रात के दोरा एक बहुत बहुत नजारा वहां भेजा जा रहा है जो वहां पर उसका उप्योग होगा